पहले हम देखते हैं इस एक्ट का section three, which is the most important section, क्योंकि इस सेक्शन में Public Private Partnership Authority की कंपोजिशन दी गई है। Public Private Partnership Authority को मिनिस्टर प्लानिंग चेयर करता है, सेक्रेटरी फाइनेंस इस अथॉरिटी का वाइस चेयरमैन होता है। दीगर मेंबरान में Secretary Planning Division, Secretary Board of Investment, private sector के दो नॉमिनीज, चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर और मुतल्लिका डिवीज़न का सेक्रेटरी शामिल है। ये याद रखें कि चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर जो होता है ये अथॉरिटी का सेक्रेटरी भी होता है, यानी अथॉरिटी का जो सेक्रेटेरिएट है ये उसका हेड ऑफिसर है या प्रिंसिपल ऑफिसर है, और ये प्रिंसिपल अकाउंटिंग ऑफिसर भी होता है। अब आगे बढ़ते हैं और सेक्शन फोर को समझते हैं। सेक्शन फोर में Public Private Partnership Authority के फंक्शन का जिक्र है। Public Private Partnership Authority क्या फंक्शन परफॉर्म करेगी, ठीक है, ये Public Private Partnership को प्रमोट करती है, पीपीपी प्रोजेक्ट को कौमी तरक्याती अहदाफ के साथ हम आहंग रखता है, पीपीपी प्रोजेक्ट को मुख्तलिफ पैरामीटर जैसा कि वाइबिलिटी, प्रोडक्टिविटी, सस्टेनेबिलिटी और प्रोजेक्ट के साथ एसोसिएटेड रिस्क की बेसिस पर असेस करता है। प्रोजेक्ट की आइडेंटिफिकेशन, डेवलपमेंट और इम्प्लीमेंटेशन के लिए ये हर मरहला पर रहनुमाई फराहम करता है। प्रोजेक्ट की आउटपुट जो गुड्स भी हो सकते हैं और सर्विसेज सर्विसेज भी, उनके लिए फ़ीस और चार्जेस का तयन करता है। ये याद रखें कि पीपीपी में पब्लिक पब्लिक सेक्टर का मकसद लोगों की फलाह बहबूद होता है, जबकि प्राइवेट सेक्टर का मकसद मुनाफा कमाना होता है। इसलिए हुकूमत अपने महदूद वसाइल को मद्देनज़र रखकर मुख्तलिफ गुड्स और सर्विसेज पर सब्सिडी देती है और प्राइवेट सेक्टर के मुनाफे के लिए फ़ीस और गुड या सर्विसेज चार्जेस फिक्स करती है। पीपीपी में पीपीपी कॉन्ट्रैक्ट बहुत अहमियत के हामिल होते हैं। ये कॉन्ट्रैक्ट पब्लिक और प्राइवेट सेक्टर के प्रोजेक्ट के मुतल्लिक हुकूक व फ़राइज़ का तयन करते हैं। पीपीपी अथॉरिटी कॉन्ट्रैक्ट के लिए स्टैंडर्डाइज टर्म एंड कंडीशन को सेट करते हैं। इसके अलावा पी थ्री अथॉरिटी प्रोजेक्ट की हर मरहला पर मॉनिटरिंग और एवेल्यूएशन भी करती है और मुख्तलिफ जो अल्टरेशन है प्रोजेक्ट में वो करती रहती है। ठीक है, तो आगे बढ़ते हैं, सेक्शन फाइव देखते हैं which relates to the staff of the authority. इसमें ये बताया गया है कि अथॉरिटी का जो स्टाफ, अथॉरिटी के पास ये इख्तियार है कि वो अपने फंक्शन की बेहतर अंदाज में अंजाम दही के लिए ज़रूरत के मुताबिक स्टाफ रख सकता है और ये स्टाफ पब्लिक सर्वेंट्स होंगे और इनके सर्विस के term and condition service regulations के ज़रिए डिटरमिन किए जाएंगे। ठीक है, तो चले आगे बढ़ते हैं।
और Public Private Partnership Authority Act दो हज़ार सत्रह के सेक्शन सिक्स के बारे में समझते हैं। सेक्शन सिक्स में बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की कंपोजिशन दी गई है। Board of Directors basically Public Private Partnership Authority की एग्जीक्यूटिंग और रिकमेंडेटरी बॉडी है। बोर्ड ऑफ डायरेक्टर को मिनिस्टर प्लानिंग चेयर करता है और सेक्रेटरी फाइनेंस डिवीजन इसका वाइस चेयरमैन होता है। दीगर मेंबरान में Secretary Development, Secretary Planning Division, Secretary Board of Investment, private sector से दो नॉमिनी जिनको फेडरल गवर्नमेंट अपॉइंट करती है for a period of three year, Chief Executive Officer और मुतल्लिका डिवीज़न का सेक्रेटरी शामिल है। मुतल्लिका डिवीज़न के सेक्रेटरी से मुराद वो सेक्रेटरी होते हैं होता है जिनके डिपार्टमेंट के related P P P project board के मीटिंग के एजेंडा पर हो। ये बात याद रखें कि बोर्ड ऑफ डायरेक्टर की कंपोजिशन में Public Private Partnership Authority Ordinance twenty twenty के ज़रिए चेंजेस की गई है। मसलन अब बोर्ड को मिनिस्टर प्लानिंग के बजाय Deputy Chairman Planning Commission chair करता है और सेक्रेटरी फाइनेंस के बजाय मुतल्लिका डिवीजन का सेक्रेटरी वाइस चेयरमैन होता है। इसके अलावा Public Private Partnership Authority Ordinance twenty twenty के तहत अब प्राइवेट सेक्टर से पांच नॉमिनीज लिए जाते हैं। इस बारे में तफसील से हम अगली वीडियो में जिक्र करेंगे। सेक्शन सिक्स में मज़ीद बताया गया है कि प्राइवेट मेंबर्स वफाकी हुकूमत तीन साल के लिए अपॉइंट करेगी। बोर्ड की मीटिंग लाजमी तीन महीने में होगी और मीटिंग में जो भी फैसले किए जाएंगे, उनको बाकायदा रिकॉर्ड किया जाएगा और तमाम मेंबरान को सर्कुलेट किए जाएंगे फॉर रेटिफिकेशन। बोर्ड की मीटिंग्स को चेयरपर्सन प्रिजाइड ओवर करेगा और उनकी गैर मौजूदगी में वाइस चेयरमैन चेयरमैनशिप के फ़राइज़ सर अंजाम देगा। Three member will constitute the quorum and all the decision of the board will be taken on the basis of simple majority of the total board membership. Board किसी भी मेंबर को को-ऑप्ट कर सकती है और कमेटीज कंस्टिट्यूट कर सकती है for carrying out special task. अब हम इस एक्ट के कुछ मिसलिनियस प्रोविजन के बारे में समझते हैं। तो इस एक्ट के तहत एक वायबिलिटी गैप फंड कायम किया गया है, जिसको अथॉरिटी मैनेज करती है। इस फंड को फेडरल गवर्नमेंट हर मालियाती साल में ग्रांट इन एड के ज़रिए रिप्लेनिश करती है। इस फंड से समाजी बहबूद के ऐसे प्रोजेक्ट को फाइनेंशियली सपोर्ट किया जाता है जो ख़ुद फाइनेंशियली अनवायबल हो, यानी जिन पी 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 प्रोजेक्ट से ख़ुद अर्निंग ना हो। ठीक है। इस एक्ट में इम्प्लीमेंटिंग एजेंसी और इसके रोल को भी डिफ़ाइन किया गया है। इम्प्लीमेंटिंग एजेंसी से मुराद वो डिपार्टमेंट है जिसके साथ P P P project relate करता हो। इम्प्लीमेंटिंग एजेंसी की ये जिम्मेदारी होती है कि अपने डिपार्टमेंट में पी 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 प्रोजेक्ट्स को आइडेंटिफाई करे, कंसेप्चुअलाइज करे और डेवलप करे।
प्रोजेक्ट के मुतल्लिक फिजिबिलिटी स्टडीज़ कंडक्ट करे, रिक्वेस्ट फॉर अप्रूवल इशू करे और ड्राफ्ट पी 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 एग्रीमेंट तैयार करे। प्रोजेक्ट की अप्रूवल के बाद प्रोक्योरमेंट करे और प्रोजेक्ट इम्प्लीमेंटेशन के दौरान इसको मॉनिटर और एवेल्युएट करे। यानी इम्प्लीमेंटिंग एजेंसी का किरदार पी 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 प्रोजेक्ट्स में सबसे अहम है। आगे बढ़ते हैं और इस एक्ट में कॉन्ट्रैक्ट के बारे में दी गई गाइडलाइंस के बारे में समझते हैं। ये एक्ट हमें बताता है कि हर कॉन्ट्रैक्ट एग्रीमेंट में प्रोजेक्ट के स्कोप और पीरियड के बारे में प्रोविज़न शामिल की जाएगी। नेज़ दोनों यानी पब्लिक सेक्टर और प्राइवेट सेक्टर के राइट्स और ऑब्लिगेशन भी इस कॉन्ट्रैक्ट एग्रीमेंट का हिस्सा होगी और अगर कोई भी पार्टी ब्रीच ऑफ कॉन्ट्रैक्ट करता है तो ऐसी सूरत में पेनल्टी क्या होगी और किस तरह वसूल की जाएगी, ये प्रोविज़न भी बाकायदा इसमें दी जाएगी इस एग्रीमेंट में। इसके अलावा कॉन्ट्रैक्ट एग्रीमेंट में debt equity ratio, concession period और प्रोजेक्ट के ऑपरेशन और मेंटेनेंस के बारे में भी डिटेल प्रोविज़न शामिल की जाएगी। ठीक है, इस एक्ट में इम्प्लीमेंटिंग एजेंसी को ये इख्तियार दिया गया है कि सक्सेसफुल प्राइवेट पार्टी बिडर के साथ नेगोशिएट करे, ताहम एग्रीमेंट की final approval board of director के पास है। इसके अलावा इस एक्ट में ये प्रोविज़न दी गई है कि प्रोजेक्ट के एसेट्स और राइट्स जैसा कि property, licence, patent, trademark, lease और इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स वगैरह कंसेशन पीरियड में प्राइवेट पार्टनर के पास रहेंगे। ताहम इम्प्लीमेंटिंग एजेंसी की मलकियती जायदाद की हैसियत में कोई रद्दबदल नहीं की जा सकती है। एग्रीमेंट की एक्सपायरी के बाद प्रोजेक्ट से मुतल्लिक तमाम असासाजात इम्प्लीमेंटिंग एजेंसी को ट्रांसफ़र हो जाते हैं। Private property private party project या इसका कुछ हिस्सा किसी को भी ट्रांसफ़र नहीं कर सकता जब तक कि इसके मुतल्लिक एग्रीमेंट में प्रोविज़न ना हो। अगर पी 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 प्रोजेक्ट के रिलेटेड किसी रिस्क के मुतल्लिक प्रोविज़न एग्रीमेंट में ना हो तो ऐसी सूरत में सारा नुकसान प्राइवेट पार्टी के ज़िम्मे होगा और पब्लिक सेक्टर पर इसकी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। इस एक्ट में ये भी बताया गया है कि पी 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 प्रोजेक्ट के तहत recoveries land revenue act nineteen sixty seven के कानून में दी गई तरीक़ेकार के मुताबिक होगी और पी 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 प्रोजेक्ट के मुतल्लिक तमाम दस्तावेज़ात पब्लिक डॉक्यूमेंट्स होंगे ताकि पी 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 प्रोजेक्ट में शफाफियत को इंश्योर किया जा सके। तो डियर व्यूअर्स, I hope आप P three A act दो हज़ार सत्रह को समझ गए होंगे।